तो अभी हम बात करने वाले हैं Enthalpy पे। Enthalpy किसी भी एक थर्मोडायनामिक सैंपल का ये होता है हीट कंटेंट। हम आगे बात करेंगे कि इस हीट कंटेंट का मतलब क्या होता है, टोटल हीट कंटेंट। मतलब कि अगर कोई थर्मोडायनामिक सिस्टम है, एक सैंपल है, मान ले ये रहा वो सैंपल, इसमें कुछ गैसेस मॉलिक्यूल्स हैं, तो let us से कि ये मॉलिक्यूल्स हैं और ये रैंडम डायरेक्शन में रैंडम स्पीड से मूव कर रहा है ये सारे मॉलिक्यूल्स, तो कुछ ऐसे, तो कुछ ये, तो कुछ इस डायरेक्शन में, तो कुछ इस डायरेक्शन में। सो ऐसे सारे मॉलिक्यूल्स रैंडमली मूव कर रहे हैं। तो ये जो थर्मोडायनामिक सिस्टम है या फिर ये जो सैंपल है, ये सैंपल इस फॉर्म में आने तक कितना हीट अक्वायर किया है, आप कह सकते हैं कि टोटल इसमें कितना एनर्जी है, यह होता है Enthalpy इस सिस्टम का। तो टोटल एनर्जी को हम कैसे समझेंगे? एक एनर्जी तो हमें पता है कि इसका इंटरनल एनर्जी होता है इस सिस्टम का, जिसे कि हम यू से डिनोट करते हैं। इंटरनल एनर्जी होता क्या है? मॉलिक्यूल्स के मोशन के कारण इसके पास जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो प्लस, अगर आइडियल गैस ना हो, अगर रियल गैसेस को कंसीडर करें, अगर वास्तविकता देखें तो इन गैसेस मॉलिक्यूल्स के पास कुछ पोटेंशियल एनर्जी भी होता है। जब मॉलिक्यूल्स कोलाइड करते हैं तो ड्यूरिंग कलिजन, जो छोटे से टाइम पीरियड के लिए इनका कलिजन होता है, उस पीरियड में ये जो काइनेटिक एनर्जी होता है ये पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, कुछ काइनेटिक एनर्जी। तो कुछ पोटेंशियल एनर्जी भी होता है अगर ये सैंपल रियल गैस का है। ऑब्वियसली कुछ भी सैंपल हो वो रियल गैस का ही होगा। सो ये इंटरनल एनर्जी होता है इन दोनों एनर्जीज का सम, अर्थात एक सैंपल में कितना काइनेटिक एनर्जी है और कितना पोटेंशियल एनर्जी है, दोनों को जोड़ दे तो ये हो जाएगा इंटरनल एनर्जी। तो क्या ये टोटल एनर्जी है इस सैंपल का? अगर हम ये मानते हैं कि ये अभी टोटल एनर्जी है इस सैंपल का, तो इस एनर्जी को पाने के लिए ऑब्वियसली इसने हीट अक्वायर किया होगा, और ये जो हीट अक्वायर करेगा, टोटल हीट जो ये अक्वायर करेगा, उसी हीट कंटेंट को या फिर उसी हीट को हम कहते हैं Enthalpy. तो अब सवाल ये है कि क्या ये यू जो कि इसका इंटरनल एनर्जी है, इतना ही एनर्जी लगा होगा इसे इस फॉर्म में लाने के लिए, इस गैसेस सैंपल को इस फॉर्म में लाने के लिए? चलिए देखते हैं। अगर मान ले ये पूरा का पूरा सैंपल, अर्थात ये सारे मॉलिक्यूल्स एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर में हो, हमें पता है कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर में किसी के पास, किसी भी ऑब्जेक्ट के पास या फिर किसी भी गैस सैंपल के पास, ऑब्वियसली वो गैस नहीं रहता है, वो सॉलिडिफाइड हो जाता है, जो भी हो, किसी भी सैंपल के पास कोई एनर्जी नहीं होता है। तो चलिए मान लेते हैं ये सारे मॉलिक्यूल्स एब्सोल्यूट जीरो में हैं, तो सारे मॉलिक्यूल्स जो है वो एक छोटे से जगह में कंटेन्ड रहेगा, बहुत बहुत छोटे से वॉल्यूम में। तो आपको समझाने के लिए मैं थोड़ा ये बड़ा ड्रॉ कर रहा हूं। वैसे इसका जो वॉल्यूम होता है इस केस में, अगर टेम्परेचर ये जीरो केल्विन हो, अर्थात एब्सोल्यूट जीरो में हो, जीरो केल्विन ओके जैसा दिख रहा है, तो जीरो केल्विन में अगर ये हो तो इसका जो वॉल्यूम होता है, ये वॉल्यूम ये नेग्लिजिबली स्मॉल होता है। सो ये वॉल्यूम इस समय एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर में वॉल्यूम is negligibly small, तो मैं यहां वेरी स्मॉल लिख रहा हूं। सो वेरी स्मॉल, बहुत छोटा वॉल्यूम होता है। और इसके पास ना कोई पोटेंशियल एनर्जी होता है इन मॉलिक्यूल्स के पास, और ना ही कुछ काइनेटिक एनर्जी होता है, क्योंकि एब्सोल्यूट जीरो मतलब इसके पास थोड़ा भी हीट नहीं है, इसीलिए इसका टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो है। अब देखें, इसके पास यहां से यहां पहुंचते हुए कुछ एनर्जी इसने अक्वायर किया, जो कि हमने बाहर से इसे दिया या फिर सराउंडिंग से इसने लिया, जो कि अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी होगा, जो कि होगा इसका हीट कंटेंट। तो एक तो एनर्जी हमें दिख रहा है इसका internal energy due to its kinetic energy and potential energy, लेकिन इसका जो यहां वॉल्यूम जीरो था, नेग्लिजिबली स्मॉल था, उसी वॉल्यूम को यहां से यहां तक बढ़ाने के लिए कुछ एनर्जी लगा होगा इसे एक्सपैंड करने के लिए। हमें पता है कि एक थर्मोडायनामिक सिस्टम में अगर इनफाइनाइटेसिमल वॉल्यूम का चेंज होता है, मान ले ये एक थर्मोडायनामिक सिस्टम है, ये पिस्टन है और ये थोड़ा सा पिस्टन अगर ऊपर चढ़ता है, सो एक इनफाइनाइटेसिमल प्रोसेस कंसीडर करते हैं, बहुत छोटा सा वॉल्यूम में चेंज, तो वॉल्यूम यहां पर V था और यहां पर अगर V प्लस dV होता है और ये इंटरनल प्रेशर जो है ये अगर P हो, सो इस बहुत छोटे से वॉल्यूम चेंज के लिए हम कहते हैं कुछ वर्क डन होता है, ये सिस्टम करता है, या फिर यहां पर कुछ बाहर से हीट देना पड़ता है तब जाके ये वर्क डन होता है। तो ये वर्क डन, ये वर्क डन ये बराबर होता है P dV के, चूंकि ये बहुत छोटा वर्क डन है तो dW। और अगर मान ले इसका टेम्परेचर अभी इंक्रीज ना करे, टेम्परेचर अगर सेम रह जाए, मान लेते हैं कि टेम्परेचर उतना ही है, T और T, टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं है, तो ये जो काम ये थर्मोडायनामिक सिस्टम कर रहा है, कहां से कर रहा है? यहां बाहर से इसे देना पड़ता है हीट, बाहर से ये लेता है हीट, यही हीट एनर्जी कन्वर्टेड हो जाता है वर्क डन पे।
तो इसका मतलब किसी भी सिस्टम का या किसी भी सैंपल का, गैसेस सैंपल का वॉल्यूम को चेंज करने के लिए कुछ काम करना पड़ता है। थर्मोडायनामिक सिस्टम काम करता है और जो भी वो काम करता है वो एक्सेप्ट करता है सराउंडिंग से एज हीट एनर्जी। तो इसका जो हीट कंटेंट होगा, ये जो सिस्टम है, ये जो सैंपल है, इसका हीट कंटेंट सिर्फ इसका इंटरनल एनर्जी ही नहीं है। ऑब्वियसली इंटरनल एनर्जी बना कहां से? बाहर से हीट दिया गया तभी बना। तो ये इंटरनल एनर्जी भी इसका हीट कंटेंट है, लेकिन इसका जो वॉल्यूम बढ़ा, यहां से यहां तक पहुंचा, इसके लिए भी इसने कुछ हीट एनर्जी एक्वायर किया है, तो उसे भी हमें इसके हीट कंटेंट में ही कंसीडर करना होगा। तो इसी तरह से हम कह सकते हैं कि एंथैल्पी, जिसे कि हम एच से डिनोट करते हैं, ये बराबर होता है इसका internal energy plus pressure into volume. ये जो एक एनर्जी है ये रिफ्लेक्ट करता है कि इसका जो वॉल्यूम है, जो कि यहां पर V है, और इस केस में इसका प्रेशर अगर P है, तो इस वॉल्यूम को अक्वायर करने के लिए जितना एनर्जी इसे लगा PV, ये इंडिकेट करता है कि एनर्जी को अगर आप डायमेंशनली देखें तो आप पाएंगे ये जो है इसका जो यूनिट होगा ये होगा एनर्जी का यूनिट। एक बार टेस्ट करके देख लेते हैं। PV, सो प्रेशर, प्रेशर को हम कह सकते हैं कि ये है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर्ड। मैं यूनिट से कंसीडर कर रहा हूं, मैं डायमेंशनल मेथड नहीं कंसीडर कर रहा हूं। मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि अगर आप यूनिट के साथ इसे टेस्ट करते हैं तो हम थोड़ा ज्यादा कंफर्टेबल रहते हैं और समझना थोड़ा ज्यादा आसान होता है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अगर आपको डायमेंशनल मेथड आसान लगता है तो आप डायमेंशनल मेथड कंसीडर करें। तो प्रेशर, इसका यूनिट है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर्ड इनटू वॉल्यूम जो कि है क्यूबिक मीटर। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो आप पाएंगे ये होगा न्यूटन मीटर जो कि है जूल। सो इसे अगर पूरा लिखते हैं तो ये है जूल। तो ये जो है ये एनर्जी को रिफ्लेक्ट कर रहा है और ऑब्वियसली इंटरनल एनर्जी भी एक एनर्जी है। तो एंथैल्पी दो एनर्जी टर्म्स का सम है। सो एंथैल्पी किसी भी थर्मोडायनामिक सिस्टम का ये होता है उस थर्मोडायनामिक सिस्टम का इंटरनल एनर्जी और प्रेशर और वॉल्यूम का प्रोडक्ट। इसे अगर आप डिफरेंशियल फॉर्म में लिखेंगे तो आप इसे कुछ ऐसा लिख सकते हैं कि dH, बहुत छोटा सा एंथैल्पी में change, is equal to dU, बहुत छोटा सा इंटरनल एनर्जी में change, plus PdV plus V dP। देखिए, अगर ये आपको समझ में नहीं आया होगा ये अगर, तो मैं ये कहूंगा कि मान ले एक वेरिएबल है, let's consider a variable, एक ऐसा वेरिएबल एक ऐसा फिजिकल क्वांटिटी मान ले वो x है, और ये सारे H, enthalpy, internal energy U, P और V ये x का ही फंक्शन है। तो अगर मैं इसे डिफरेंशिएट करता हूं x के रेस्पेक्ट में, सो वेरिएबल x के रेस्पेक्ट में या फिर फिजिकल क्वांटिटी x के रेस्पेक्ट में अगर मैं इस पूरे इक्वेशन को डिफरेंशिएट करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा? सो मैं यहां से आगे कह सकता हूं, इससे आगे कि dH dx is equal to du dx plus, अब देखिए ये दो वेरिएबल का प्रोडक्ट है और दोनों P और V दोनों x पे अगर डिपेंडेंट हो तो हमें सबसे पहले एक को कांस्टेंट मानना होगा, दूसरे को डिफरेंशिएट करना होगा। So P into dV dx plus, अब दूसरे को कांस्टेंट मानेंगे V को, V into dP dx। तो यहां पर डिनोमिनेटर में देखें हर जगह dx है, अगर मैं dx multiply कर देता हूं इक्वेशन के दोनों तरफ तो हमें क्या मिलेगा? तो इससे आगे हम कह सकते हैं कि dH is equal to du plus PdV plus VdP। तो ये हो गया enthalpy का जो इक्वेशन है इसका डिफरेंशियल फॉर्म। इसी को हम थोड़ा आगे ऐसे भी लिख सकते हैं कि dH is equal to ये जो है du plus PdV, ये आप फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics से कह सकते हैं ये है amount of heat given to the system. देखिए यह है इंटरनल एनर्जी में चेंज, छोटा सा चेंज, और ये है छोटा सा वर्क डन PdV। तो इन दोनों को अगर मिलाएं तो आप पाएंगे ये बराबर होगा जितना हीट इसे दिया गया डेल्टा क्यू। हम यहां डेल्टा क्यू यूज करते हैं क्योंकि ये एक इनएग्जैक्ट डिफरेंशियल है ये पूरा का पूरा, तो इसीलिए हम यहां डेल्टा यूज करते हैं, इसका और कोई मतलब नहीं है। वैसे इस पे हमने काफी चर्चा किया है इससे पहले के वीडियोस में, तो मैं इस पे और बात नहीं करूंगा। सो ये हो गया कितना हीट उस थर्मोडायनेमिक सिस्टम को दिया गया, ये है फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics से, प्लस एक छोटे से प्रोसेस के लिए, ये बहुत छोटे से प्रोसेस में कितना हीट उसे दिया गया, प्लस वी डी पी। तो ये हो गया इसका एक और फॉर्म, enthalpy का डिफरेंशियल फॉर्म, उसका एक और फॉर्म। इससे आगे हम बात करेंगे कि आइसोबारिक प्रोसेस में और एडियाबैटिक प्रोसेस में enthalpy का मतलब क्या निकल के आता है।
तो अभी हम बात करने वाले हैं कि आइसोबारिक प्रोसेस में एंथैल्पी का किस तरह का मतलब निकल के आता है। तो इन आइसोबारिक प्रोसेस, जैसे कि हमें पता है आइसोबारिक प्रोसेस वो प्रोसेस होता है, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस में कि उसका प्रेशर चेंज नहीं करता है। सो इन आइसोबारिक प्रोसेस हमें पता है इस प्रोसेस में जो है ये प्रेशर होता है constant. So pressure is constant कब? जब आइसोबारिक प्रोसेस होता है। सो कांस्टेंट प्रेशर में हम इस इक्वेशन को किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं? तो इसी एक्सप्रेशन को या इस इक्वेशन को कुछ हम ऐसे लिख सकते हैं कि dH is equal to delta Q, और यहां जो VdP है, प्रेशर तो चेंज नहीं कर रहा, तो dP जो है वो तो जीरो हो गया, तो ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन जो है, ये टर्म जो है, ये जीरो हो जाएगा। सो आइसोबारिक प्रोसेस में dH, small change in enthalpy, is equal to the heat, the small amount of heat जो कि उस थर्मोडायनेमिक सिस्टम को दिया जाएगा। तो फिर अगर हम टोटल चेंज इन एंथैल्पी की बात करते हैं तो हम कैसे पता करेंगे इसे? हम इंटीग्रेट कर देंगे इसे। सो इससे आगे हम कह सकते हैं टोटल चेंज इन एंथैल्पी जो कि इसे इंटीग्रेट करने से हमें मिला is equal to integration of delta Q. तो यहां पर हम इसे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, देखें जो लिमिट्स हैं उसे कैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहां पर ये क्या है, ये छोटा सा एंथैल्पी में चेंज है, तो इसे इंटीग्रेट करके हम क्या बताना चाहते हैं, एक सर्टेन प्रोसेस में टोटल चेंज इन एंथैल्पी, अर्थात यहां लिमिट होना चाहिए इनिशियल एंथैल्पी एच आई और यहां होना चाहिए एच एफ, अर्थात फाइनल एंथैल्पी। मैं इसे थोड़ा ड्रॉ कर लेता हूं। तो मान ले कि ये पूरा का पूरा प्रोसेस है, ये इसका एंथैल्पी अभी मान ले कि ये है एच आई, एंथैल्पी इसका एच आई, ये यहां से इसका जो एंथैल्पी है फाइनली चेंज होके ये बन गया एच एफ, तो इसका एंथैल्पी फाइनली बन गया एच एफ। और इस पूरे प्रोसेस में इसे जो हीट दिया गया, ये हीट जो है ये क्यू के बराबर है। तो इसे जब हम रिप्रेजेंट करेंगे तो यहां पर लिमिट्स तो होगा एच आई से लेके एच एफ, इनिशियल एंथैल्पी से लेके फाइनल एंथैल्पी, और यहां जो लिमिट होगा लोअर लिमिट और अपर लिमिट, वो क्या होना चाहिए देखें, इनिशियल एंथैल्पी कब, इस स्टेट में, फाइनल एंथैल्पी कब, इस स्टेट में, और ये क्या बता रहा है, the amount of heat energy जो कि इसे दिया गया एक बहुत छोटा सा प्रोसेस में।
तो यहाँ पर इसका शुरुआत में इस जगह पे कितना हीट दिया गया था? जीरो। और इस जगह पे टोटल कितना हीट दिया गया? टोटल क्यू हीट दिया गया। हमने माना इस पूरे प्रोसेस में हमने क्यू हीट दिया, तो यहाँ पर लिमिट जो होगा ये होगा जीरो टू क्यू। आप इसे इंटीग्रेट करें तो आप यहाँ पाएँगे ये होगा H F minus H I, तो ये हो गया change in enthalpy that is equal to Q, the amount of heat energy given to the system. तो ये होता है आइसोबारिक प्रोसेस में enthalpy का मतलब। तो ये हो गया चेंज इन enthalpy. तो इसे हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि change in enthalpy is equal to amount of heat energy given to the system. आप यहाँ डेल्टा भी यूज कर सकते हैं। तो जो भी हो ये रिप्रेजेंट करेगा amount of heat energy given to the system. अब देखिए इससे आगे यहाँ से हम इसे कुछ ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि ये जो है डी एच, डी एच ये बराबर किसके है? ये बराबर है डेल्टा क्यू के। हम क्या करेंगे, इन दोनों टर्म्स को पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में। तो हम क्या कह सकते हैं कि ये जो है ये बन गया partial derivative of H with respect to T is equal to partial derivative of Q with respect to T. अब दोनों ही केस में जो प्रेशर है ये तो कांस्टेंट है, हम तो आइसोबारिक प्रोसेस की बात कर रहे हैं, सो प्रेशर कांस्टेंट है दोनों ही केस में। अब आप इस एक्सप्रेशन को या इस टर्म को देखें, ये क्या है? ये है चेंज इन हीट एनर्जी या फिर heat energy given to the system, इसका जो रेट ऑफ चेंज है विथ रेस्पेक्ट टू टेम्परेचर जब प्रेशर कांस्टेंट हो। तो हम कह सकते हैं ये है हीट एनर्जी गिवन या acquired by the system for unit change in temperature. ये रेट ऑफ चेंज बता रहा है हीट एनर्जी का विथ रेस्पेक्ट टू टेम्परेचर। तो अगर मान ले कि ये जो सिस्टम है, ये जो थर्मोडायनामिक सिस्टम है, ये एक मोल का हुआ, सो अब हम जो सिस्टम की बात कर रहे हैं ये एक मोल का है, सो हम कह सकते हैं for one mole, so for one mole अर्थात जब ये सिस्टम में एक मोल का गैस होगा तो ये जो partial derivative of H with respect to T at constant pressure ये रिप्रेजेंट करेगा किसे? देखें ये क्या है, ये है कांस्टेंट प्रेशर में हीट एनर्जी जो अक्वायर कर रहा है ये सिस्टम, उसका रेट ऑफ चेंज या उसका rate with respect to temperature, अर्थात यूनिट टेम्परेचर रेज करने के लिए कितना हीट एनर्जी देना होगा एट कांस्टेंट प्रेशर। क्या है ये? जब ये एक मोल का गैस होगा तो इसे हम क्या कहते हैं? इसी को हम कहते हैं CP, molar specific heat at constant pressure.